Syed Mushtaq Ali trophy देश का डोमेस्टिक टी ट्वेंटी टूर्नामेंट, इसे मिनी ipl भी कहा जाता है। इस टूर्नामेंट में जो खिलाड़ी बेहतरीन प्रदर्शन करता है उसकी ipl auction में खूब बोलियां भी लगती हैं। यही कारण है कि सभी फ्रेंचाइजी की नजरें Syed Mushtaq Ali Trophy के मैचों पर होती हैं। इस टूर्नामेंट में कई युवाओं ने अपने शानदार बॉलिंग और बैटिंग से गजब का जलवा दिखाया। इनमें से कई ने अकेले दम पर जीत भी दिलाई। ऐसे में सबकी नज़र अगले ipl mega auction पर टिकी है। जैसा कि आप सभी को मालूम होगा, इस बार कुल 10 फ्रेंचाइजी ipl auction में हिस्सा लेंगे। आइए ऐसे दो खिलाड़ियों पर नजर डालते हैं जिन पर करोड़ों की बोलियां लग सकती हैं। shahrukh khan, वह पंजाब किंग्स 11 का हिस्सा थे। टीम ने उन्हें अब रिलीज कर दिया है। अब ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि शाहरुख पर 10 करोड़ की बोली लग सकती है। Syed Mushtaq Ali Trophy के फाइनल में इस खिलाड़ी ने अपने दम पर टीम को जीत दिलाई। दरअसल अपनी टीम तमिलनाडु को अंतिम गेंद पर 5 रनों की दरकार को छक्का लगाकर जीत दिलवाई। उन्होंने 15 गेंदों पर 37 रन बनाए और टीम को ट्रॉफी दिलवा दी। शाहरुख बड़े शॉट लगाने व फिनिशर की भूमिका निभाने के लिए जाने जाते हैं। धोनी भी उनके मुरीद हैं। ऐसे में वे आगामी ipl में सभी के चहेते हो सकते हैं। darshan nalkande, विदर्भ के युवा तेज गेंदबाज। सैयद अली मुश्ताक ट्रॉफी में इस युवा ने अपने खेल का ऐसा जौहर दिखाया जो बड़े-बड़े खिलाड़ी नहीं कर पाए। 4 लगातार गेंदों पर 4 विकेट, ऐसा करने वाले वे दूसरे गेंदबाज बने। शाहरुख की तरह दर्शन भी पंजाब किंग्स के हिस्सा थे, उन्हें भी रिलीज कर दिया गया है। इतना ही नहीं, इन्हें ipl के एक भी मैच में नहीं खिलाया गया। लेकिन अब के परफॉर्मेंस को देखते हुए सबकी नज़र उन पर होनी लाजमी होगी। मुमकिन है दर्शन पर बड़ी बोली लगे। ऐसे ही क्रिकेट और अन्य तथ्यों पर आधारित भरोसेमंद वीडियो देखने के लिए Newsiyana के साथ जुड़े रहिए।